प्रस्तुत है कार्यक्रम कलश।
श्रोताओं नमस्कार। कलश के इस अंक में आपका स्वागत। आज के अंक में कविता, वार्ता और गीत। श्रोताओं, कविता के अनेक रंग होते हैं, जो रस साहित्य के रसों से होके हम तक पहुँचते हैं। कभी भाव श्रृंगार का होता है तो कभी हास्य, तो कभी शांत, कभी टपकती है करुणा, तो कभी वीरता से ओतप्रोत होती है कविता। इन्हीं सारे भावों को समेटे कविता हर काल में प्रवाहित होती रहती है। कुछ इन्हीं भावों से समेटे सुनील जोशी प्रस्तुत कर रहे हैं अपना काव्य पाठ। आइए सुनते हैं।
एक पत्र सैनिक के नाम। आ जाओ तुम, चार मास बीतने वाले हैं। प्रतीक्षा में तुम्हारी अब प्राण छूटने वाले हैं। ना कोई चिट्ठी, न पत्र, न तार की ही खबर। तुम बिन कैसे तय करूँगी जीवन का सफ़र। माँ तुम्हारी याद में प्रतिदिन दिया जलाती है, बहते अश्रुओं संग स्वयं को समझाती है। पिताजी की नज़र अब धुंधली हो चली है। तुम्हारे इंतज़ार में आँखें बूढ़ी हो चली हैं। कैसे समझाऊं बाल मन जो हट किए बैठा है, तुम्हारे किए वादे को मन में घर किए बैठा है। मेरा तुमसे शिकायत करना बेमानी लग रहा है। इस मुश्किल घड़ी में सब तूफानी लग रहा है। साहस और धैर्य से मैं मेरा कर्तव्य निभा रही हूँ। तुम यहाँ नहीं हो, इसलिए तुम्हें हाल बता रही हूँ। तुम्हारी अर्धांगिनी बनकर कर्म का निर्वाह करूँगी। मैं प्रार्थना में तुम्हारी सलामती की दुआ करूँगी। तुम देश की आन बान शान के लिए प्रतिबद्ध हो, बाहरी आक्रमण को रोकने के लिए कटिबद्ध हो। तुमको केवल हालातों से अवगत करवाया है, सीमा पर हो तुम, ये मैंने सबको समझाया है। युद्ध क्षेत्र में तुम सैनिक जीवन का निर्वाह करोगे, मुझे यकीन है तुम दुश्मन का सर्वनाश करोगे। जब लोहा लेने का उचित समय युद्ध में आएगा, तुम्हें मेरा लिखा ये पत्र बुलंद हौसला दे जाएगा।
तुम अपने साहस और पराक्रम से डटे रहना। तुम अपने साहस और पराक्रम से डटे रहना, कर्तव्य पथ पर चलते हुए तुम अडिग रहना। करना तुम विश्वास, तुम संग परिवार की शक्ति है, तुम्हारा देश के प्रति ये सम्मान ही तुम्हारी भक्ति है। सैनिक तुम भारत के अभिमान से कह सकूँगी। सैनिक तुम भारत के अभिमान से कह सकूँगी, तुम्हारी संगिनी बनकर जीवन पर्यंत गर्व करूँगी। तिरंगा। दिल में बसे तिरंगे को माथे पे लगाना है, दबे हुए जो जज्बात हैं उन्हें फिर से जगाना है। उस गर्व को कर महसूस याद दिलाना है, जब लहराए तिरंगा हर दिल दीवाना है। ले हाथ में तिरंगा एक कड़ी सी जुड़ जाए, जो करनी हो मोहब्बत तिरंगे से हो जाए। तिरंगा सत्य शौर्य व प्रगति का परिचायक, देश की अखंडता व प्रभुता का है जो नायक। क्यों ना हम सब मिल एक सूत्र में बंध जाएँ, हाथों में लेकर तिरंगा खुशी से झूम जाएँ। ना हो मन में बैर कोई, ना हो द्वेष की भावना, हर हाथ में हो तिरंगा है बस ये ही कामना। हर हाल में सबको बस ये याद दिलाना है, दिल में बसे तिरंगे को माथे पे सजाना है। दबे हुए जो जज्बात हैं उन्हें फिर से जगाना है, दिल में बसे तिरंगे को माथे पे सजाना है। जय हिंद दोस्तों। मुझे स्वयं के अस्तित्व से घृणा अब होती है। मानव ने मानवता जिस पहर से खो दी है। तुम लाख दिखाओ चेहरों पर मुस्कान फरेबी, कौन है जिसने नफरत फिर दिलों में बो दी है। अपने वर्चस्व की खातिर जल रहा समाज है, सुरक्षा तो कोसों दूर, मुश्किल बचाना लाज है। ना कानून ना ही व्यवस्था की बात अब होती है, मूक हुए दल पीड़ित पर सिर्फ राजनीति होती है।
वैसी बने फिर रहे हैं कुछ आदमखोर, कोलाहल कर रहे हैं चारों ओर। विहंगम दृश्य देख ये धरा भी रोती है, जब कोई माँ, बहन या बेटी जान खोती है। हे लीलाधर, तुमको फिर से आना होगा। हे लीलाधर, तुमको फिर से आना होगा। लुटती बहनों की लाज आज बचाना होगा। भीष्म, द्रोण, धृतराष्ट्र उपस्थित सभी यहाँ हैं। दुराचारी को सबक तुम्हें फिर सिखाना होगा। हे लीलाधर, तुमको फिर से आना होगा। हे लीलाधर, तुमको फिर से आना होगा। दोस्त, मोहब्बत की जो किताब बने, मोहब्बत की जो किताब बने सारे जहाँ में बांट दूँ। लिखूं प्रस्तावना जब भी मैं सिर्फ़ दोस्तों का नाम लूँ। हर पन्ने पर स्नेह की स्याही हो, हर पन्ने पर स्नेह की स्याही हो, हर आखर में रुबाई हो। बेदार करती लेखनी का साथ हो, जैसे शबनम अपने पास हो। बैठूं जब भी पढ़ने में, मात्र प्रेम की अनुभूति हो। प्रत्येक पंक्ति में रची बसी मेरे दोस्तों की स्मृति हो। मोहब्बत की जो किताब बने, सारे जहाँ में बांट दूँ, लिखूं प्रस्तावना जब भी मैं सिर्फ़ दोस्तों का नाम लूँ।
अभी आपने सुनील जोशी से उनकी कुछ कविताएँ सुनी। श्रोताओं, स्वराज्य मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और वो मैं लेकर ही रहूँगा। इस मंत्र का जयघोष करने वाले महान स्वतंत्रता सेनानी लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक ने अनेक बार जेल यात्रा की। उनके संपादकीय से अंग्रेज़ भी थर्राते थे। अपने लेख में उन्होंने लिखा, कार्य के लिए ईश्वर की सहायता अवश्य होनी चाहिए, लेकिन केवल ईश्वर सहायता से सब कुछ संभव नहीं, प्रयत्न आवश्यक है। यही प्रयत्न आपका कर्तव्य है। हिंदी भाषा को लेकर उन्होंने कहा था, सरल और शीघ्रता से सीखी जाने वाली भाषाओं में एक हिंदी भाषा है। आज सुनते हैं लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक पर वार्ता। वार्ताकार है डॉक्टर एस एन पठान।
महान देशभक्त और कर्मयोगी लोकमान्य तिलक जी। लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक अंतर्राष्ट्रीय ख्याति प्राप्त देशभक्त थे। वह विभिन्न देशों के महान विद्वान थे, जुझारू पत्रकार और महान देशभक्त थे। उनके व्यक्तित्व में अलौकिक धैर्य और अपार बुद्धि सामर्थ्य का दुर्लभ संयोग था। विशेषकर गणित, वेद वेदांग, इतिहास आदि विषयों के वे अधिकारी पुरुष थे।
लोगों का विशाल संग्रह लोकमान्य तिलक जी की प्रमुख विशेषता थी। इसलिए वे अपने समय में इस देश के अग्रणी नेता के रूप में जाने जाते थे। लाल, बाल, पाल को त्रिकुटी माना जाता था, फिर भी इनमें लोकमान्य तिलक जी का स्थान शीर्ष पर था। स्वामी विवेकानंद और योगी अरविंद ने पुणे आकर लोकमान्य तिलक जी के घर मेहमान नवाजी का लुत्फ उठाया था। लोकमान्य तिलक रूढ़िवादी लोगों के नेता होने के साथ साथ क्रांतिकारियों के मुकुटमणि भी थे। लोकमान्य तिलक जी सभी क्षेत्रों के लोगों को एक साथ लेकर चलने वाले नेता थे। स्वराज्य आंदोलन में भाग लेने वाले किसी भी व्यक्ति को लोकमान्य तिलक अपना मित्र मानते थे। वे कहते थे कि जो कोई स्वराज्य मिला देगा, मैं उसके साथ भोजन करूँगा। लोकमान्य तिलक जी के खिलाफ चलाए गए तीसरे राजद्रोह मामले में बैरिस्टर मोहम्मद अली जिन्ना ने तिलक जी का वकील पत्र को स्वीकार किया था। बैरिस्टर जिन्ना तब पुणे में वर्तमान तिलक स्मारक में रहते थे और तिलक जी के घर पर पुणेरी भोजन का आनंद भी लेते थे। इससे यह साबित होता है कि तिलक जी मुस्लिम समाज के कभी भी विरोधी नहीं थे। छत्रपति शिवाजी महाराज के बाद यदि महाराष्ट्र में महान उपलब्धियों और विशाल जनसमूह वाला कोई महान व्यक्ति है तो यह निश्चित रूप से कहा जा सकता है कि वह लोकमान्य तिलक ही होंगे। एक जनवरी 1880 से अगस्त 1920 तक लगभग 40 वर्षों की अवधि को दौरान लोकमान्य तिलक जी का शैक्षणिक, सांस्कृतिक और राजनीतिक कार्य बहुत बड़ा और आँखें खोलने वाला है। मैं लोकमान्य तिलक जी के कार्यों के बारे में संक्षेप में बात करने जा रहा हूँ। मेरे अनुसार लोकमान्य तिलक जी के जीवन के दो लक्ष्य हैं। पहला लक्ष्य स्वराज्य प्राप्ति और दूसरा लक्ष्य कर्मयोग। स्वराज्य मनुष्य के भौतिक विकास के लिए है, तो कर्मयोग ये मनुष्य के आध्यात्मिक विकास के लिए है। इस तरह लोकमान्य तिलक जी के दो प्रकार के लक्ष्य थे, ये दो मार्ग थे, ये दो योजनाएँ थी। पहले सामाजिक या राजनीतिक इस झमेले में ना पड़ते हुए लोकमान्य तिलक ने सबसे पहले राजनीतिक सुधार की वकालत की। हालाँकि लोकमान्य तिलक सामाजिक सुधार के विरोधी नहीं थे। एक राष्ट्र पुरुष सामाजिक सुधार का कभी विरोध नहीं हो सकता।
लोकमान्य तिलक जी सुधारों का विरोध इसलिए कर रहे थे क्योंकि यदि ब्रिटिश सरकार की सहायता से सामाजिक सुधार होते तो देश में ब्रिटिश सत्ता और मजबूत हो जाती। बस इतना ही। इस देश में हजारों वर्ष की परंपरा है और इसलिए रूढ़िग्रस्त लोग नए सुधारों को तुरंत स्वीकार नहीं करेंगे। इसमें समय बर्बाद होगा और ब्रिटिश सत्ता की जड़ें और गहरी हो जाएगी। लोकमान्य तिलक ने विष्णु शास्त्री चिपलूनकर, गोपाल गणेश अगरकर की मदद से 1880 में पुणे में इंग्लिश स्कूल की स्थापना की, न्यू इंग्लिश स्कूल। अठारह में डेक्कन सोसाइटी की स्थापना की और अठारह में पुणे में फर्गुसन कॉलेज की स्थापना की। कुछ समय तक अध्यापन करने के बाद लोकमान्य तिलक ने कुछ मत भिन्नता के कारण 24 सितंबर 1890 को डेक्कन एजुकेशन सोसाइटी से इस्तीफा दे दिया और स्वराज आंदोलन में शामिल हो गए। अठारह से 1920 तक लोकमान्य तिलक ने राजनीतिक सुधार के लिए कार्य किए। इस दौरान लोकमान्य तिलक ने ब्रिटिश सरकार की जुल्म सितम, दमनकारी और अन्यायपूर्ण नीति का कड़ा विरोध किया। स्वराज्य मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूँगा। 1916 में अकोला में लोकमान्य तिलक द्वारा की गई यह घोषणा उस समय बहुत लोकप्रिय हुई। आज भी वो मशहूर है। ऐसी सरकार को खत्म कर देना चाहिए। शासन करना यानी बदला लेना नहीं है। लोकमान्य तिलक के इन अग्रलेखों से देश में असंतोष फैला गया। लोकमान्य तिलक अपने जीवन के अंतिम क्षण तक ब्रिटिश सरकार के विरुद्ध संघर्ष करते रहे। अठारह में लोकमान्य तिलक ने कोल्हापुर संस्थान के चौथे शिवाजी महाराज की सुरक्षा के लिए केसरी दैनिक समाचार पत्र में एक लेख लिखने के कारण तिलक और अगरकर को मुंबई के डोंगरी कारागृह में तीन महीने की कैद हुई थी। अठारह में जेम्स रैंड ब्रिटिश अधिकारी की हत्या के आरोप में तिलक जी को डेढ़ साल की कारागृह की सजा हुई थी। 1901 में ताई महाराज मामले में ब्रिटिश सरकार ने तिलक को डेढ़ साल को कारागृह को सजा सुनाई थी। 1906 में ब्रिटिश सरकार ने बम प्रकरण में तिलक को दोषी करार देते हुए छह साल की सजा सुनाई। ऐसे अनेक प्रकार के देशद्रोह के लिए दंडित किए गए तिलक वास्तव में कारागृह में एक दार्शनिक थे।
कर्मयोग ही लोकमान्य की जीवन निष्ठा थी। यह कर्मयोग जन सामान्य लोगों को समझाने के लिए लोकमान्य तिलक ने मंडाले की कारागृह में गीता रहस्य ग्रंथ मराठी में लिखा। जब यह ग्रंथ प्रकाशित हुआ तो पहले ही दिन इसकी सभी प्रतियां बिक गई, जिससे इस पुस्तक की महिमा का पता चलता है। जिस प्रकार पांडवों ने कुरुक्षेत्र में कौरवों के खिलाफ बिगुल फूका, उसी प्रकार भारतीय लोगों ने भी ब्रिटिश सरकार के खिलाफ बिगुल फूकना चाहिए। इस तरह लोकमान्य तिलक का मुख्य उद्देश्य था और वो आगे सफल हुआ। लोकमान्य तिलक सचमुच इस देश के पहले जननेता थे। धोए चावल की तरह चरित्र, असीम त्याग और अलौकिक साहस जैसे अनेक दैवी गुणों से संपन्न तिलक को सभी आम लोगों ने एक स्वर से अपना नेता माना था। ऐसी किस्मत इस देश के अन्य किसी भी नेता के भाग्य में नहीं थी। लोकमान्य तिलक पुणे शहर के अनभिषिक्त सम्राट और संपूर्ण देश के सर्वोच्च राजनीतिक नेता थे। गीता रहस्य पुस्तक का कई भाषाओं में अनुवाद हो चुका है। बनारस हिंदू विश्वविद्यालय में संस्कृत भाषा में प्रथम आने वाले छात्रों को गीता रहस्य पुस्तक उपहार स्वरूप में भेंट दी जाती है। लोकमान्य तिलक ने सार्वजनिक गणपति की स्थापना अठारह में की। लोकमान्य तिलक ने समाज के सभी लोगों को एक साथ लाने, उनमें भाईचारा, देश प्रेम जगाने, राष्ट्रीय एकता पैदा करने आदि उद्देश्यों से प्रेरित होकर पुणे शहर में सार्वजनिक गणपति उत्सव शुरू किया। हम सब देख रहे हैं कि लोकमान्य तिलक जी द्वारा लगाया गया यह पौधा आज एक विशाल वटवृक्ष बन गया है। लोकमान्य तिलक स्पष्ट करते कि स्वराज्य सभी लोगों का अधिकार है, सभी लोगों के लिए यह स्वराज्य है। लोकमान्य तिलक ने आगे कहा था कि स्वराज्य को सुराज्य बनाना चाहिए। मानव समाज में भाईचारा और सद्भाव पैदा करने की लोकप्रिय मान्यता को यदि कोई पूछे कि तिलक की इस गौरवशाली विरासत को आगे बढ़ाने का प्रयास कौन कर रहा है, तो आज हमारे पास आशाजनक तस्वीर है। आज हमारे भारत देश का विश्व के शक्तिशाली देशों द्वारा, खासकर अमेरिका, जापान, फ्रांस, ब्रिटेन, इन देशों द्वारा अपने भारत देश का जिस तरह स्वागत किया जा रहा है, उससे हम यह कहना चाहते हैं कि लोकमान्य तिलक जी का प्रखर राष्ट्रवाद जल्द ही वास्तविकता बनने जा रहा है। और यह गर्व की बात है कि भारत एक महाशक्ति और विश्वगुरु बनने की ओर अग्रसर हो रहा है।
लोकमान्य तिलक जी का 103वां पुण्य स्मरण मैं लोकमान्य तिलक जी की पावन स्मृति को नमन करते हुए मैं अपनी वाणी को यही विराम देता हूँ। मुझे यह बुलाया गया, इसके लिए मैं पुणे आकाशवाणी केंद्र को धन्यवाद देता हूँ और अपना आभार व्यक्त करता हूँ। जय हिंद। भारत माता की जय।
डॉ. एस्. एन्. पठाण से अभी आपने लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक पर यह वार्ता सुनी। ईश्वर के अस्तित्व को स्वीकारते हुए कर्म की प्रधानता यही है गीता रहस्य। एक प्रसंग आता है कि शेगांव के श्री गजानन महाराज तिलक जी की एक सभा में स्वयं उपस्थित हुए थे। कुछ समय बाद जब उन्हें जेल हुई, तब कुछ भक्तों ने श्री गजानन महाराज से उनकी मुक्ति के लिए अनुरोध किया। तब तिलक जी को गजानन महाराज ने प्रसाद रूप में एक भाकरी यानी कि जवार की रोटी भिजवाई और कहा कि उनके हाथ से एक बहुत बड़ा काम इस जेल प्रवास दौरान होना है। सुख दुख में ईश्वर के अस्तित्व की उपस्थिति यही है भक्ति। और इसके साथ ही कलश का यह अंक समाप्त हुआ। प्रस्तुति देवकी कुलकर्णी।